Hello friends, welcome to Sahosoft Solutions. और आप देखना शुरू कर चुके हैं Angular 17 का फुल tutorial सीरीज। दोस्तों, आज से हम Angular 17 का कंप्लीट सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं और ये Angular 17 के इस सीरीज का पहला वीडियो है जिसमें हम ये देखेंगे कि Angular 17 में क्या-क्या न्यू फीचर आए हुए हैं, क्यों बोला जा रहा है कि Angular 17 में सब कुछ चेंज हो चुका है। तो ये क्यों और कैसे सब कुछ इस वीडियो में जानेंगे, कौन-कौन से फीचर हैं। इस वीडियो में हम प्रैक्टिकल भी करके कुछ फीचर्स को देखेंगे, इसलिए इस सीरीज, इस वीडियो को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप बिना स्किप किए देखिए। बहुत ही कमाल का वीडियो है। आप लोगों को थोड़ा सा लग रहा होगा कि हमने ये वीडियो थोड़ा सा लेट डाला है। लेट डालने का रीजन ये है कि हमारा ये टारगेट होता है कि हम जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास लेकर आएँ वो आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हो, सारा इंफॉर्मेशन एक ही वीडियो में आपको मिले। तो हमारी टीम पहले पूरा का पूरा आर एन डी करती है, पूरा निकालते हैं हम लोग के क्या-क्या नए चीज़ें आए हुए हैं, उसको हम इम्प्लीमेंट करते हैं, बनाते हैं, तब आपके सामने लेकर आते हैं। ऐसा नहीं कि कोई भी वर्जन लॉन्च हुआ और थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन हम आपके सामने लेकर आ गए। तो इससे क्या होता है कि आपको बार-बार चीज़ें अच्छे से पढ़ने के लिए बार-बार देखना पड़ता है, अलग-अलग जगहों से देखना पड़ता है। और आपको पता ही है कि हमारा जो भी सीरीज होता है जिस किसी भी वर्जन का कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के साथ होता है, तो इसलिए थोड़ा सा लेट हुआ है। और thank you for your patience और आप thank you for your comments. आप लोग बहुत दिनों से कमेंट कर रहे थे कि Angular 17 का वीडियो डालिए, तो अब मैं आपके लिए Angular 17 का वीडियो लेकर आ चुका हूं और with complete knowledge, complete information. इस चीज़ को अच्छे से देखिए। हमने देखा है बहुत सारे लोगों ने वीडियो डाला है Angular 17 का, बट उसमें कंप्लीट इन्फॉर्मेशन उन्होंने नहीं डाल रखा है क्योंकि अभी वो लोग अच्छे से आर एन डी नहीं कर पाए हैं। ये वीडियो आपको कंप्लीट नॉलेज देगा और ये सीरीज भी। तो अब हम बात करते हैं क्या नया है इस सीरीज में, हम जानेंगे स्टेप बाय स्टेप। लेकिन इस वीडियो में हम जितने भी नए फीचर आए हैं उसके बारे में ओवरव्यू देखेंगे, कुछ प्रैक्टिकल्स भी करके देखेंगे। तो अब बात करते हैं इस वीडियो में व्हाट्स न्यू के बारे में कि Angular 17 में क्या-क्या नया है। देखिए, इस वीडियो का स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इस वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए दोस्तों के साथ, ताकि सबको देखने को मिले। अगर आप इस चैनल पर नया हैं तो आप इस वीडियो को देखते समय ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को क्लिक करिए ताकि जैसे ही कोई मैं नया वीडियो डालूं तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिले। तो बात करते हैं Angular के नए फीचर्स के बारे में। देखिए, Angular 17 को Angular का renaissance बोला जा रहा है और इसका मतलब होता है रीबर्थ। और रीबर्थ को अगर आप हिंदी में बात करें तो इसको बोलते हैं पुनर्जन्म, पुनर्जागरण। तो सचमुच में Angular 17 को देखने से ऐसा लग भी रहा है कि हाँ सचमुच में इसका रीबर्थ हो चुका है, क्योंकि सब कुछ अलग है पुराने वर्जन से।
अगर आप Angular 16 तक, Angular 16 से पहले के किसी वर्जन में काम किए हैं और Angular 17 में काम करने जाएंगे तो आपको हो सकता है स्टार्टिंग से सब कुछ सीखना पड़े। हम उन सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ। सब कुछ नया है, सब कुछ नया है, सब कुछ अलग है। जो सॉन्ग है इस पर बहुत ही इम्प्लीमेंट बैठता है, सब कुछ नया हो चुका है इसमें। अब बात करते हैं कि क्या-क्या नया हुआ है। तो बात करते हैं कि क्या-क्या नया है। जैसे ही आप Angular 17 के प्रोजेक्ट को रन करेंगे तो आपको इसका लोगो नया दिखेगा, मतलब इसका रीब्रांडिंग हो चुका है। पुराना लोगो आपके सामने है, ये पुराना लोगो है और ये इसके बगल में ये नया लोगो है। ये एक छोटा सा इन्फॉर्मेशन है, आपको बताना जरूरी था, ठीक है। तो अब नया लोगो भी आ चुका है, लोगो भी चेंज हो चुका है। अब बात करें कि और क्या चेंज हुआ है, तो आपके लिए डेवलपर्स के लिए, खासकर डेवलपर्स के लिए एक नया वेबसाइट लॉन्च किया गया है जिसका नाम है angular डॉट डेव, जिसमें कोडिंग स्किल्स, ट्यूटोरियल्स आपके लिए अवेलेबल कराए गए हैं। अभी तक Angular ने डेवलपर्स के लिए कोई भी वेबसाइट नहीं दिया था जहां से डेवलपर कुछ रेफरेंस ले सकें कोडिंग के लिए, प्रोजेक्ट डेवलपमेंट के लिए। तो अब इन्होंने एक नया वेबसाइट लॉन्च कर दिया है और इसका नेम है angular डॉट डेव। मैं दिखाता हूं आप लोग को नए वेबसाइट में किस तरीके से क्या चीज़ें आप देख सकते हैं। ये, ये इनका पुराना वेबसाइट है, मतलब angular डॉट आई ओ, जहां पर सारा इन्फॉर्मेशन ये लोग बताते हैं। अभी भी ये वेबसाइट रन कर रहा है और रन करेगा, जिसमें पुराना लोगो लगा हुआ है। अब एक नया वेबसाइट दिया गया है angular डॉट डेव। इसको आप देखेंगे तो सब कुछ इसमें आपके लिए दिया गया है कि कैसे कैसे आप कोडिंग स्किल्स सीख सकते हैं। ट्यूटोरियल्स है, डॉक्स है, इसमें सब कुछ व्हाट्स व्हाट इज Angular, सब कुछ यहाँ पर कंपोनेंट, डायरेक्टिव, सिग्नल, सबके बारे में यहाँ पर आप इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, कोडिंग सीख सकते हैं। खासकर ये डेवलपर को ध्यान में रखते हुए वेबसाइट आपके लिए लॉन्च किया गया। इससे बहुत कुछ रेफरेंस आप ले सकते हैं, ठीक है। तो ये भी एक नया है। आगे हम बात करते हैं कि अगला जो है स्टैंड अलोन बाय डिफॉल्ट कर दिया गया है। पहले जो हम प्रोजेक्ट क्रिएट करते थे तो स्टैंड अलोन कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए हमें लिखना पड़ता था एनजी जनरेट कंपोनेंट और कंपोनेंट का नेम और उसके बाद डैश डैश स्टैंड अलोन लिखते थे, तब स्टैंड अलोन कंपोनेंट क्रिएट होता था। लेकिन अब ये जो प्रोजेक्ट Angular 17 में बनेंगे सारे कंपोनेंट स्टैंड अलोन क्रिएट होंगे। अब इसमें मॉड्यूल का कंसेप्ट हटा दिया गया है, जो भी कंपोनेंट हो, चाहे डायरेक्टिव हो, चाहे पाइप हो, सब कुछ स्टैंड अलोन क्रिएट होगा। तो मैं आप लोग को दिखाता हूं कि किस तरीके से हम कंपोनेंट क्रिएट करेंगे तो स्टैंड अलोन कंपोनेंट क्रिएट होगा। अगर हमें पुराने कंसेप्ट में मॉड्यूल वाला कंपोनेंट क्रिएट करना होगा तो कैसे क्रिएट करेंगे वो सब कुछ भी आगे इस सीरीज में हम देखेंगे, क्रिएट करके भी हम देखेंगे। तो चलिए मैं आपको लिए चलता हूँ प्रोजेक्ट में, Angular 17 के प्रोजेक्ट में, और दिखाता हूँ स्टैंड अलोन कंपोनेंट के बारे में। तो ये है हमारा Angular 17 में प्रोजेक्ट, और इसमें आप जैसे ही ऐप फोल्डर के अंदर जाते हैं तो यहाँ पर देखेंगे कि मॉड्यूल का फाइल नहीं है।
जो Angular एप्लीकेशन के मेन बिल्डिंग ब्लॉक में होता है। अभी तक Angular 16 तक हम लोग यही देखते आ रहे थे कि मॉड्यूल फाइल जरूरी है, लेकिन अब आप प्रोजेक्ट क्रिएट करेंगे तो मॉड्यूल फाइल आपको नहीं मिलेगा। तो मैं यही बोल रहा हूँ कि सब कुछ नया हो चुका है। जो लोग का इंटेंशन हो चुका है, जो लोग यूज करते आ चुके हैं मॉड्यूल को, चाहे राउटिंग के लिए, चाहे फीचर मॉड्यूल के लिए, चाहे लेजी लोडिंग के लिए, अब उनका पूरा का पूरा कंसेप्ट चेंज हो चुका है। अब उन लोगों को ये सारे कंसेप्ट यूज करने में बहुत ही प्रॉब्लम होने वाला है। इसलिए सब कुछ आपको स्टार्टिंग से स्टेप बाय स्टेप सीखना होगा कि अब हम राउटिंग कैसे इंप्लीमेंट करें, अब हम लेजी लोडिंग कैसे बनाएं, अब हम फीचर मॉड्यूल कैसे बनाएं, लेजी लोडिंग वाला कंसेप्ट कैसे यूज करें। ये सारी चीज़ें आपको फिर से सीखना होगा क्योंकि अब मॉड्यूल का कंसेप्ट है ही नहीं। हालांकि ऐसा नहीं है कि आप मॉड्यूल क्रिएट नहीं कर सकते हैं, कर सकते हैं, लेकिन नए फीचर आ चुका है, हम नए परफॉर्मेंस के साथ काम करना चाहते हैं तो हम पूरा करना कंसेप्ट नए फीचर में क्यों यूज करें, तो ये भी बात होता है। तो अगर आपको नए फीचर के साथ जाना है, Angular 17 के साथ काम करना है, तो सब कुछ फिर से अच्छे से सीखना ही पड़ेगा। ठीक है, तो अब देखिए, अब जैसे ही आप कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं तो ओपन करते हैं, देखिए अब यहाँ पर स्टैंड अलोन ट्रू लिखा हुआ है और इंपोर्ट का मेटा डेटा ऐड किया जा चुका है। ये चीज़ पहले जब हम प्रोजेक्ट क्रिएट करते थे इससे पिछले वर्जन तक, तो ये स्टैंड अलोन नहीं लिखा हुआ कहता था और यहाँ पर एक मॉड्यूल का फाइल होता था और इस कंपोनेंट का नेम उस मॉड्यूल के डिक्लेरेशन सेक्शन में एडेड होता था। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अगर अब आपको कोई कंपोनेंट क्रिएट करना है तो आप यहाँ पर कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए जैसे ही आप लिखेंगे, यहाँ पर आप लिखेंगे एन जी जनरेट कंपोनेंट और कंपोनेंट का नाम आप अगर लिखते हैं स्टूडेंट, तो पहले अगर हमें स्टैंड अलोन कंपोनेंट क्रिएट करना होता था तो डैश डैश स्टैंड अलोन लिखना पड़ता था। ठीक है, स्टैंड अलोन लिखते थे तब स्टैंड अलोन क्रिएट होता था, लेकिन अब हमें ये सब लिखने की जरूरत नहीं है, ये बाय डिफॉल्ट हो चुका है। जैसे इंटर हिट करेंगे तो अपने आप एक स्टूडेंट नेम का कंपोनेंट क्रिएट होगा और वो स्टैंड अलोन होगा। देखिए अब यह बता रहा है कि हमने चार फाइल क्रिएट कर दिया। ये चार फाइल क्रिएट होता था पहले भी, और यहाँ पर एक नया लाइन ऐड होता क्या आता था कि हमने मॉड्यूल डॉट टी एस फाइल को अपडेट कर दिया कि डिक्लेरेशन सेक्शन में हमने ऐड कर दिया इसका नेम, लेकिन जो कि अब नहीं आ रहा है। अगर इस कंपोनेंट पर आप जाते हैं, देखते हैं यहाँ पर, तो टी एस फाइल में देखेंगे स्टैंड अलोन क्रिएट हुआ है। अब ऐसा नहीं है कि आप पुराने मॉड्यूल वाला कंपोनेंट क्रिएट करना है तो नहीं क्रिएट हुआ, कर सकते हैं, आप लिखना पड़ेगा dash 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 two none equal to true. ठीक है, तो आपका मॉड्यूल वाला कंपोनेंट भी क्रिएट हो जाएगा। हालांकि वो कंसेप्ट हम आगे क्रिएट करके दिखाएंगे। ठीक है, अब बात आता है कि इस कंप पहले मैं इसको रन करा के दिखाता हूँ। जैसे आप रन करेंगे तो आपका वेबसाइट कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये आपका हेलो पेज है आपके Angular 17 का नए लोगों के साथ। अब मैं बात करता हूँ कि ये जो स्टूडेंट कंपोनेंट क्रिएट किया इसको मैंने स्टैटिकली लोड करना है, तो क्या मैं इसके सेलेक्टर से लोड कर सकता हूँ? कॉपी करके और हमने app dot component dot H T M L पर इसको आपको हटा देता हूँ, ये जो बाय डिफॉल्ट कोड लिखा हुआ रहता है, और मैं यहाँ पर एक डिव लिख लेता हूँ और यहाँ पर मैं कर देता हूँ स्टाइल और टेक्स्ट अलाइन सेंटर कर देता हूँ। ठीक है, और यहाँ पर एक एच वन देता हूँ और लिखता हूँ वेलकम टू sahosoft टेक्नोलॉजीज, ठीक है, इस तरीके से मैंने डाल दिया। और यहाँ पर अगर मैं स्टूडेंट को लिखता हूँ तो क्या ये लोड होगा? इसके सीएसएस में एच वन का थोड़ा सा सीएसएस डालता हूँ, थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। बैकग्राउंड कलर ब्लू कर दिया मैंने, सेव, ठीक है, तो ये नहीं दिखेगा। जैसे ही आप सेव करेंगे तो कुछ एरर आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि मॉड्यूल में हुआ करता था कि हम सेलेक्टर डायरेक्टली रखते थे और लोड हो जाता था। पिछले वर्जन में जो मैंने आप लोग का स्टैंड अलोन कंपोनेंट का जो वीडियो दिया है इस चैनल पर, तो आपको बताया था कि हम राउटिंग की तरह लोड कर रहे थे, लेकिन अब ये कंसेप्ट भी चेंज हो चुका है क्योंकि सब कुछ अब स्टैंड अलोन हो गया। अब आपका ऐप कंपोनेंट भी स्टैंड अलोन है। तो अगर आप इसको लोड करना चाहते हैं तो जिस कंपोनेंट में इसको लोड करना चाहते हैं तो अगर तो वहाँ पर इस कंपोनेंट का नेम कॉपी करिए और उस कंप जैसे मैंने ऐप कंपोनेंट के एचटीएमएल पर रखा है तो ऐप कंपोनेंट आपका पेरेंट बन रहा है और स्टूडेंट चाइल्ड बन रहा है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पेरेंट और चाइल्ड का रिलेशनशिप बन रहा है, तो हम ऐप कंपोनेंट के टीएस फाइल पर यहाँ पर कॉमा लगाकर इसको रख देंगे, ठीक है। तो जैसे ही रखते हैं तो आप देखिए आप इंपोर्ट कर दिया तो अब ये जाकर एरर खत्म हो जाएगा और ये कंपोनेंट स्टूडेंट कंपोनेंट इस ऐप कंपोनेंट के अंदर जाकर लोड हो जाएगा। देखिए आप ब्राउजर पर चलिए तो यहाँ पर स्टूडेंट वर्क्स दिखने लगा। ये कंसेप्ट है आपका किसी कंपोनेंट के अंदर दूसरे कंपोनेंट को लोड करने के लिए। अब इस तरीके से करना होगा, डायरेक्टली सिलेक्टर रखने से एक बात नहीं बनेगा। ये सारे चेंजेज हैं, तो ये तो छोटा-छोटा चेंजेज बता रहा हूँ, आगे आने वाले वीडियोज में मैं सब कंप्लीट चेंजेज बताऊंगा। लेकिन अगर आपको डीपली नॉलेज लेना है, बिल्कुल ही कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज रखना है, तो आप हमारा लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और वहाँ पर आपको हमारे वेबसाइट का नंबर, ईमेल, वेबसाइट का यूआरएल दिखेगा, मोबाइल नंबर्स दिखेंगे, कॉल करिए, वेबसाइट पर जाइए, syllabus देखिए और बैच ज्वाइन कर सकते हैं। तो Angular 17 का भी बैच स्टार्ट कर दिया गया है, आप बैच को चूज करिए, ज्वाइन करिए और कंप्लीट कॉर्पोरेट लेवल का नॉलेज लीजिए, जिसमें कि बिल्कुल ही latest version with TypeScript, with RxJS library, with project training, complete knowledge corporate level का दिया जाएगा, जिसको ट्रेनिंग करने के बाद आपको एक 3 इयर्स के एक्सपीरियंस वाला नॉलेज आपको अपने आप हो जाएगा। लगेगा नहीं कि आप सीख रहे हैं कि आप काम करें, क्योंकि जो भी आप पढ़ाएंगे बिल्कुल कॉर्पोरेट लेवल का पढ़ाएंगे, आप डेवलपर से पढ़ेंगे, ठीक है, लाइव क्लासेज में। तो चलिए आगे बात करते हैं। अगला जो टॉपिक है हमारा वो है इम्प्रूव्ड एसएसआर सपोर्ट, मतलब सर्वर साइड रेंडरिंग को इनेबल कर दिया गया है बाय डिफॉल्ट, आप अपने प्रोजेक्ट में इंप्लीमेंट कर सकते थे। पहले हमें सर्वर साइड रेंडरिंग को इम्प्लीमेंट करने के लिए कुछ एक्स्ट्रा इम्प्लीमेंटेशंस करने पड़ते थे, एंगुलर यूनिवर्सल्स को इम्प्लीमेंट करना पड़ता था, जो कि बहुत ही हेडेक वाला काम था, कॉम्प्लेक्स टास्क था, उसको इम्प्लीमेंट करने में बहुत सारे प्रॉब्लम क्रिएट होते थे सर्वर साइड रेंडरिंग के लिए।
अब बात ये होता है कि हम अपने प्रोजेक्ट में सर्वर साइड रेंडरिंग करें क्यों, ये भी क्वेश्चन आपके माइंड में आ सकता है। तो इसका आंसर ये है कि सर्वर साइड रेंडरिंग करने से पहला चीज़ तो कि हमारे एप्लीकेशन का परफॉर्मेंस इंप्रूव होता है और दूसरा कि ये गुड फॉर एसईओ होता है। एसईओ मतलब सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन, ठीक है। आपको पता है कि जो भी हम गूगल पर सर्च करते हैं तो जो भी हमारा टॉप पर जो वेबसाइट्स के लिंक आते हैं, हमने सर्च किया कि top Angular training centre in India, तो जो वेबसाइट ऊपर रेंडर करके आते हैं तो वो एसईओ का फीचर है, एसईओ का कमाल है। बहुत सारे लोग एसईओ कराते हैं जिससे उनके वेबसाइट टॉप पर आते हैं। तो ये गूगल उनको इंडेक्सिंग करता है। तो जो एसएसआर में प्रोजेक्ट बनेंगे वो गुड फॉर एसईओ होता है, एसईओ में उसका हेल्प मिलता है। क्यों? क्योंकि जो क्लाइंट साइड रेंडरिंग होते हैं, सीएसआर रेंडरिंग वाला प्रोजेक्ट होता है, उसमें पहले ब्लैंक पेज लोड होता है, उसके बाद उस पर कंपोनेंट लोड होते हैं। लेकिन अब यहाँ पर एसएसआर में ऐसा नहीं है, एसईओ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। तो एसईओ वाले प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं करना है, इसको बस आप प्रोजेक्ट क्रिएट करते टाइम लिखेंगे कि एनजी न्यू प्रोजेक्ट का नेम, तो अपने आप ये पूछेगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर जैसे ही आप लिखते हैं एनजी न्यू और प्रोजेक्ट का नेम, मैं जैसे मान लीजिए माई ऐप लिख दिया मैंने, माई ऐप, और जैसे ही आप इंटर हिट करते हैं पहले तो ये पूछता है कि कौन सा सीएसएस ऐड करना करना है, जैसे कि पहले पूछता था। और इसके बाद जैसे ही आप इंटर हिट करते हैं तो पूछता है कि do you want to enable server side rendering SSR, तो आप यहाँ पर वाई प्रेस करेंगे। वाई प्रेस करके जैसे इंटर हिट करेंगे तो जो प्रोजेक्ट क्रिएट होगा उसमें अपने आप एसएसआर इंप्लीमेंटेड होगा, एसएसआर के फीचर एडेड होंगे, आप उसे सर्वर साइड रेंडरिंग के कोड लिख सकते हैं। अगर आपने इस एन प्रेस कर दिया तो ये फीचर आपके प्रोजेक्ट में नहीं होगा। अगर आपने एन प्रेस करके प्रोजेक्ट क्रिएट कर दिया तो आप उसमें ऐड, ऐड करने के लिए आपको लिखना होगा एनपीएम ऐड और at rate angular slash S S R करके ऐड कर सकते हैं। वो सब कुछ भी आगे मैं आप लोग को दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये है आपका सर्वर साइड रेंडरिंग में प्रोजेक्ट क्रिएट करने के लिए। अगला जो चेंजेज है, देखिए जो भी चीज़ें मैं भी बता रहा हूँ शॉर्टकट में तो केवल ओवरव्यू दे रहा हूँ, हालांकि कुछ एग्जाम्पल्स भी करके देखेंगे। अगला जो फीचर है हमारा, सिग्नल्स आर स्टेबल नाउ. अब सिग्नल्स को स्टेबल कर दिया गया। पहले के वर्जन तक सिग्नल्स को इन डेवलपर प्रीव्यू में रखा गया था, ठीक है, लेकिन Angular 17 में इसको स्टेबल कर दिया गया, आप इसको यूज कर सकते हैं। सिग्नल्स के बारे में ज़्यादा नॉलेज के लिए आप हमारे चैनल पर जाइए, Angular 16 के प्लेलिस्ट में जाइए या फिर डायरेक्टली भी वीडियोस के अंदर देख सकते हैं। सिग्नल्स का वीडियो हमने डाल रखा है, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया है कि सिग्नल्स हम कैसे यूज करते हैं और उसका बेनिफिट क्या है, किस तरीके से एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को इन्हांस करता है, ठीक है। तो आप उसको देखिए, समझिए, उसका लिंक भी मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, आप उस लिंक पर क्लिक करके सिग्नल्स के बारे में अच्छे से देखिए। देखिए कुछ अभी भी कुछ चीज़ें इसमें डेवलपर प्रीव्यू के अंदर रखा है कि उस पर डेवलपर आर एन डी कर रहे हैं, जो, जो है कि इफेक्ट मेथड, जैसे इफेक्ट मेथड अभी भी डेवलपर प्रीव्यू में रखा गया कि ताकि उसमें कुछ दिक्कत हो तो उसको ठीक किया जा सके। होता क्या है, कोई भी चीज़ें पर डेवलपर प्रीव्यू में इसलिए रखा जाता है कि ताकि लोग उसको यूज करें और उसमें जो भी चेंजेज हो उसमें ठीक करके स्टेबल किया जाए। तो सब कुछ स्टेबल हो चुका है, लेकिन कुछ अभी मेथड्स है जैसे इफेक्ट है, उस तरीके से कुछ और भी मेथड्स है जिसको अभी भी डेवलपर प्रीव्यू में रखा गया है। हो सकता है आगे आने वाले वर्जन में उसको भी स्टेबल कर दिया जाएगा।
तो उन सारी चीज़ों को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं हमने इस वीडियो में बता रखा है। आगे इस सीरीज में भी सिग्नल्स को प्रोजेक्ट के अंदर यूज करना मैं आप लोगों को सिखाऊंगा, तो इस सीरीज में अच्छे से बने रहिए, बिना स्किप किए वीडियो को देखिए, दोस्तों के साथ इसको जरूर शेयर करिए ताकि सबको देखने को मिले। अगला जो चेंजेज है आपका वो है कंट्रोल फ्लो। बहुत ही एक्साइटिंग फीचर, बहुत ही आप बोल सकते हैं किलर फीचर, जो एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को इन्हांस कर देता है। देखिए कंट्रोल फ्लो में आपका आता है ng if, ng for और ng switch। पहले ng if, ng for, ng switch star के साथ यूज होता था, जो कि अब नए सिंटेक्स में एट द रेट के साथ यूज होगा। जो अब पहले के ng if का परफॉर्मेंस है उससे कई एक गुना ज़्यादा इन्हांस हो गया, परफॉर्मेंस में इंक्रीज हो गया at rate N G, at rate if के साथ। परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा हो चुका है अगर आप नया सिंटेक्स यूज करते हैं तो। आप पहले के प्रोजेक्ट में star N G if use करते थे, star N G for use करते थे, star N G switch use करते थे, उसके बदले में rate if, at rate for और एट रेट स्विच यूज करेंगे। ऐसे भी डायरेक्टिव को Angular का किलर फीचर बोला जाता है, क्योंकि ये एच टी एम एल को एक्सटेंड, एच टी एम एल के पावर को एक्सटेंड करता है, मतलब कि ये किलर फीचर है। और ये एट रेट वाला कंसेप्ट आ जाने से और भी ये फेमस हो गया। क्यों? क्योंकि अब आप इसमें बहुत सारा फीचर यूज कर सकते हैं। मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ अभी कुछ चीज़ें यूज कर करके नए सिंटेक्स के साथ, और इसका परफॉर्मेंस कई गुना ज़्यादा हो चुका है, अच्छा हो चुका है। ठीक है, तो ऐसा नहीं है कि नए सिंटेक्स आ जाने से पुराने सिंटेक्स को बंद कर दिया गया, नहीं, अभी भी नए वर्जन के प्रोजेक्ट में star N G if use कर सकते हैं, लेकिन जब हमारा नया फीचर आ गया है, अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है, तो हम पुराने सिंटेक्स को क्यों यूज करें, ये भी एक क्वेश्चन बनता है, लेकिन ऐसा नहीं कि बंद कर दिया गया। तो चलिए मैं इसको इंप्लीमेंट करके आपको दिखाता हूँ, प्रोजेक्ट में नए सिंटेक्स को दिखाता हूँ। पुराने सिंटेक्स को आप ऑलरेडी हमारे अलग-अलग सीरीज में देखते आ रहे हैं, उसको देखने के लिए आप दूसरे पिछला सीरीज फॉलो कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसको कमेंट कर देता हूँ फिलहाल, और यहाँ पर देखिए हम कैसे यूज करते हैं, सर्वर साइड कोडिंग कैसे यूज करते हैं। जैसे हमने यहाँ पर इफ लिखा और यहाँ पर हमने ट्रू लिख दिया, और यहाँ पर हम कुछ भी चीज़ें लिखते हैं कि हेलो, इस तरीके से कुछ भी लिखते हैं, या फिर मान लीजिए हमने एक डिव लिया और इसमें मैंने लिख दिया हेलो वर्ल्ड। ठीक है, तो इस तरीके से हम यूज करते हैं। तो ये हमारा सर्वर साइड कोडिंग है। ठीक है, अब यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है, बस एट द रेट लगा दीजिए। अब आपका ये एच टी एम एल पर रन करना शुरू हो जाएगा। हम normally if server side coding use करते हैं, अब जैसे ही एट रेट लगा दीजिएगा, अब एच टी एम एल पर एज ए डायरेक्टिव ट्रीट हो जाएगा। अब ये आपके ब्राउजर पर जाकर दिखेगा। ठीक है, जैसे आप ब्राउजर पर जाते हैं तो आप देखिए हेलो वर्ल्ड दिख रहा है। ठीक है, तो ये इस तरीके से डोम को भी लाइट वेटेड करता है। ये सब कुछ मैं आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगा आपको, डोम को ओपन कर करके दिखाऊंगा कि हमारा डायरेक्टिव जो है डोम को लाइट वेटेड कैसे करता है। सब कुछ हम स्टेप बाय स्टेप आगे देखेंगे, जो कि आउट ऑफ स्कोप होगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि इसमें थोड़ा सा डायनेमिक कर लेते हैं। यहाँ पर मान लीजिए कि हमने एक वेरिएबल लिया इज लॉग्ड इन, लॉग्ड इन, और इसको मैंने बुलियन टाइप कर दिया और इसमें मैंने डाल दिया ट्रू। देखिए सब कुछ स्टेप बाय स्टेप आगे हम डीपली पढ़ेंगे, लेकिन अभी छोटा मोटा कंसेप्ट मैं आप लोग को यहाँ पर सिखा रहा हूँ। और यहाँ पर मैं इस वेरिएबल को डाल देता हूँ कॉपी, और यहाँ पर मैंने डाल दिया, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए वेरिएबल से ये चेक करेगा कि उसमें ट्रू है कि फॉल्स है, और यहाँ पर आप लिख दिखा सकते हैं यूजर यूजर लॉग्ड इन, ठीक है। आपको दिख जाएगा, वहाँ फॉल्स करिएगा तो क्या हो जाएगा, नहीं दिखेगा। जैसे वहाँ पर मैं फॉल्स कर दूंगा, यहाँ पर आपके सिंटेक्स में यहाँ पर फॉल्स करूंगा तो ये नहीं दिखेगा, ठीक है, फॉल्स नहीं दिखेगा। तो इसके लिए एल्स क्लॉज यूज कर सकते हैं, एल्स ब्लॉक यूज कर सकते हैं। देखिए आप आइए यहाँ पर ब्राउजर पर ये नहीं दिखेगा, नहीं दिख रहा है। तो आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, आप लिख सकते हैं एल्स। तो एल्स लिखने के लिए हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तब यहाँ पर भी बस आपको एट द रेट लगा देना है, और यहाँ पर आप लिख लीजिए एक डिव लीजिए, डिव, और यहाँ पर लिख दीजिए यूजर लॉग्ड आउट, ठीक है। अब इसको आप जैसे ही देखेंगे तो अब आपको यूजर लॉग्ड आउट दिखाएगा। देखिए लॉग्ड आउट। मैं एक और भी अच्छा से दिखाता हूँ। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ दो बटन, बटन लिया मैंने लॉगिन, ठीक है, और यहाँ पर मैं क्लिक ले लेता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ लॉगिन, ठीक है, और एक और बटन लेता हूँ, बटन लॉग आउट, ठीक है, और यहाँ पर भी मैं लेता हूँ क्लिक और यहाँ पर लिखता हूँ लॉग आउट, सेव। अब इसको मैं यहाँ पर इम्प्लीमेंट कर देता हूँ, देखिए कितना अच्छा बनेगा। लॉगिन, और यहाँ पर इज लॉगिन के अंदर मैं डालता हूँ ट्रू, और यहाँ पर मैं करता हूँ लॉग आउट, और यहाँ पर मैं डालता हूँ इज लॉगिन के अंदर मैं डालता हूँ फॉल्स, सेव, ठीक है। अब यहाँ पर चलेंगे जैसे ही ब्राउजर पर देखिए इस पर क्लिक करेंगे तो लॉगिन हो जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे तो लॉग आउट हो जाएगा। देखिए इस मैसेज को देखिए, login log out, login log out, तो कितना अच्छे तरीके से हम यूज कर पा रहे हैं। अब एक कंसेप्ट यहाँ पर और भी समझिए कि ng if के साथ अभी तक हम डायरेक्टिव में स्टार ng if के साथ एल्सिफ एल्सिफ यूज नहीं कर पा रहे थे पिछले वर्जन तक, लेकिन गुड न्यूज फॉर यू, आप इसमें यूज कर सकते हैं। एट रेट का सिंटेक्स जैसे ही आया इसमें आप एल्सिफ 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 भी यूज कर सकते हैं। सोचिए कितना कमाल का फीचर ऐड हो चुका है स्टार एनजी इफ में जो नहीं था, ठीक है। एल्सिफ एल्सिफ भी यूज कर सकते हैं मोर फॉर मोर कंडीशंस। चलिए मैं करके दिखाता हूं आपको। यहाँ पर इसको मैं हाँ लगाउट ये था, ठीक है, सेव। और मैं यहाँ पर एक दूसरा ले लेता हूँ एट द रेट इफ, और यहाँ पर मैं एक वेरिएबल दूसरा ले लेता हूँ और यहाँ पर डालता हूँ मैं एज, इसमें डालता हूँ फाइव, ठीक है। इस तरीके से मैं यहाँ पर लेता हूँ एज अगर लेस देन है टेन, ठीक है, और यहाँ पर ले लेता हूँ div, div you are child, ठीक है, और यहाँ पर एल्स if कर देता हूँ एट द रेट के साथ, एट द रेट एल्स if. अब यहाँ पर भी कंडीशन आप डाल सकते हैं, देखिए एल्स if एल्स if लगाते जाइए। एज अगर ग्रेटर देन है टेन से एंड एज लेस देन है आपका, कुछ भी एज डाल दीजिए, मान लीजिए कि हमने फोर्टी डाल दिया और यहाँ पर आप डाल दीजिए क्या डिव, और यहाँ पर डाल दिए यू आर यंग, ठीक है, और यहाँ पर एल्स ले लीजिए एट द रेट एल्स। इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं, ठीक है। एक डिव लीजिए और यहाँ पर लिख दीजिए यू आर ओल्ड, अगर इससे भी ओल्ड है तो ठीक है। अब देखिए अलग अलग मैसेज दिखाएगा। ब्राउजर पर चलिए, आप यहाँ पर दिखा रहा है यू आर चाइल्ड, और जैसे ही मैं यहाँ पर एज चेंज करूँगा, यहाँ पर डाल दूंगा मैं फिफ्टीन, सेव करूँगा, ब्राउजर पर चलेंगे यू आर यंग दिखा दिया। जैसे मैं यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ पर डाल दूंगा कोई और एज, जैसे मान लीजिए हमने सिक्सटी डाल दिया, सेव किया और ब्राउजर पर जाऊंगा यू आर ओल्ड दिखा दिया। इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं इजीली। अब दूसरा कंट्रोल फ्लो मैं आपको सिखाता हूँ, जैसे स्विच हो गया, स्विच को भी मैं दिखाता हूँ एक बार, इन सबको कमेंट कर देता हूँ, ठीक है, इस सबको कमेंट करते चलता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैंने इन सबको यहाँ से लेकर इन सबको, वीडियो थोड़ा सा लंबा जाएगा लेकिन आप अच्छे से सीखिए, ठीक है। यहाँ पर मैं एक स्विच कंडीशन लगा के दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि हमने यहाँ पर एक ले लिया नेम, नेम और इसमें मैंने डाल दिया राम, राम स्ट्रिंग में, ठीक है। और यहाँ पर मैं एक स्विच बनाता हूँ, बनाता हूँ एट रेट स्विच, ठीक है, एट रेट स्विच किया और इसमें मैंने डाल दिया नेम। नॉर्मल स्विच केस की तरह आप यूज करेंगे करली ब्रैकेट के साथ। अब यहाँ पर केस बनाइए, केस, और यहाँ पर मैंने डाल दिया मोहन, ठीक है, और यहाँ पर आप डाल दीजिए डिव में डिव हेलो मोहन, ठीक है, एक और केस बनाइए, इस तरीके से और भी केस आप बना सकते हैं। कॉपी करिए, जितना केस बनाना है आपको बना दीजिए और यहाँ पर आप डाल दीजिए राम, तो हो जाएगा हेलो राम। वहाँ पर नेम चेंज करिएगा और यहाँ पर आपका डेटा चेंज हो गया। ठीक है, सोहन, हेलो सोहन, और आप यहाँ पर एक डिफ़ॉल्ट भी लगा सकते हैं, at rate at rate default हो गया। और यहाँ पर लिख सकते हैं नो, यहाँ पर डीप के साथ लिख दीजिए नो सच नेम एग्जिस्ट। ठीक है, इस तरीके से कर दीजिए। अब देखिए ब्राउजर पर चलिए, अब यहाँ पर आ रहा है हेलो राम, नेम चेंज करिएगा यहाँ पर और यहाँ पर लिख दीजिए अगर जैसे ही मोहन, तो आपको दिखा देगा हेलो मोहन। ठीक है, हेलो मोहन। तो इस तरीके से ये आपका स्विच केस यूज हो गया। अब इसको भी मैं कमेंट करता हूँ, ये सब कुछ डीपली आगे आने वाले वीडियोज में हम देखेंगे, जल्दी जल्दी इसमें बताता हूँ। इस पे पहले वीडियो में जैसे मान लीजिए हमें लूप चलाना है तो आप लूप चला सकते हैं। यहाँ पर आप एक मान लीजिए हमने एक ले लिया स्टूडेंट्स, ठीक है, और यहाँ पर एरे बना देता हूँ एनी, ठीक है, आप एरे बनाकर और उसमें कुछ डेटा डालता हूँ ताकि लूप चलाएंगे हम इसमें, ठीक है, एनी टाइप का एरे इक्वल टू एरे और इसमें डालता हूँ ID one hundred one comma name Chandan Kumar, Chandan Kumar comma, इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ, पेस्ट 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 पेस्ट, ठीक है, और यहाँ पर मैं करता हूँ टू, यहाँ पर थ्री, यहाँ पर फोर, यहाँ पर फाइव, ठीक है, यहाँ पर मैं करता हूँ अजीत कुमार, यहाँ पर मोहन कुमार सिंह करता हूँ, ठीक है, और यहाँ पर मैं सोहन, यहाँ पर सोनी कुमारी करता हूँ, ठीक है। अब इसको मुझे बाइंड करना है तो मैं चलूँगा कहाँ पर, एच टी एम एल पर, और एच टी एम एल पर इसको मैं बाइंड करता हूँ। सेव, इसको एच टी एम एल पर आकर मैं डायरेक्टली लगाऊंगा at rate for star N G for लिखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर लिखूंगा मैं जिस तरीके से हम वहाँ पर वेरिएबल लेते थे स्टार एन जी फॉर के अंदर, उस तरीके से यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है मैंने, स्टूडेंट्स, तो हम यहाँ पर एक स्टूडेंट को निकालते हैं, student of students, students normally, ठीक है। अब यहाँ पर ट्रैक बाई का कंसेप्ट बाय डिफॉल्ट कर दिया गया। ट्रैक बाई आपको लिखना ही लिखना होगा। जैसे कि आप लोग को पता है, पिछले सीरीज में मैंने बता रखा है कि ऑप्टिमाइज करने के लिए, कोड के परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए ट्रैक बाई का यूज करते हैं कि फॉर लूप में क्या प्रॉब्लम है उसको कैसे ठीक करें। ट्रैक बाई का कंसेप्ट आपको बताया था, ट्रैक करता है। इसको मैं और भी डीपली पढ़ाऊंगा आगे आने वाले वीडियोज में। तो उस कंसेप्ट को यहाँ पर बाय डिफॉल्ट कर दिया गया, आपको यहाँ पर लिखना ही पड़ेगा ट्रैक, ठीक है, नहीं लिखिएगा तेरा रहेगा। बाय डिफॉल्ट ऐड कर दिया गया है कोड के परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट dot I D. इसके बारे में डीपली अलग से मैं आप लोग को वीडियो दूंगा अगर आप लोग को नहीं याद है तो, ठीक है। यहाँ पर यूएल लीजिए, फिर एल आई, और यहाँ पर आप लिख दीजिए डबल करली ब्रैकेट के अंदर, और यहाँ पर डाल दीजिए क्या, student dot name, student dot name. तो यहाँ पर आपका स्टूडेंट नेम बाइंड हो जाएगा। आप स्टूडेंट डॉट I D भी बाइंड कर सकते हैं यहाँ पर लेकर, ठीक है। तो यहाँ पर चलिए एक अलग से लिस्ट आइटम को लेकर उसको बाइंड कर सकते हैं। पहले मैं ब्राउजर में आपको दिखा दूं, देखिए स्टूडेंट का नेम यहाँ पर आपको बाइंड हो गया, ठीक है। आप यहाँ पर स्टूडेंट का आईडी भी बाइंड कर सकते हैं, कॉपी करिए और यहाँ पर स्टूडेंट का आईडी बाइंड कर दीजिए और यहाँ पर एक सेपरेटर डाल दीजिए, ठीक है। देखिए चलिए ब्राउजर पर देखिए स्टूडेंट के आईडी के साथ यहाँ पर बाइंड हो जाएगा, student ID name ID name ID name. तो इस तरीके से आप लूप चला सकते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि जैसे मान लीजिए कि डेटा नहीं आया यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ये सब डेटा नहीं आया, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें दिखाना होता है कि नो डेटा फाउंड या एम्प्टी लिस्ट ऑफ स्टूडेंट, इस तरीके से कुछ दिखाना हो। अभी कुछ नहीं दिखेगा, देखिए यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा, हमें दिखाना है तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर लगा देंगे, सब कुछ सिंपल हो चुका है। यहाँ पर लगाइए एट द रेट एम्प्टी, ठीक है, एम्प्टी, ठीक है, और यहाँ पर लिख दीजिए डिव के अंदर, चाहे ऐसे भी लिख सकते हैं कि नो डेटा फाउंड। सेव करिए, ब्राउजर पर चलिए, अब यहाँ पर देख सकते हैं नो डेटा फाउंड आ गया। जैसे ही डेटा आएगा डेटा बाइंड हो जाएगा। यहाँ पर डेटा इनेबल करेंगे, डेटा बाइंड हो जाएगा। इसको इनेबल करिए, अब एम्प्टी वाला काम नहीं करेगा और डेटा दिख जाएगा। देखिए डेटा दिख गया। तो ये है आपका कंसेप्ट कंट्रोल फ्लो का, बहुत ही एक्साइटिंग फीचर है और कूल फीचर है जो आपके एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को कई एक गुना इन्हांस कर देगा। आगे इसके बारे में डीपली पढ़ेंगे सारे चीज़ों को, ठीक है। अगला कंसेप्ट जो है हम, तो अगला जो हमारा कंसेप्ट है वो है डिफरेबल व्यू, जिसमें कि कुछ कंसेप्ट है जैसे डेफर का है, प्लेस होल्डर का है, लोडिंग का है, एरर का है, ये नए कंसेप्ट आए हैं। किस तरीके से ये बेनिफिशियल हैं, किस तरीके से ये लेजी लोडिंग वाला कंसेप्ट इंप्लीमेंट करते हैं, इन सबको हम एग्जाम्पल के साथ देखते हैं, ठीक है। बहुत ही कमाल का फीचर है, इसको यूज करके आप अपने कंपोनेंट को ऑन डिमांड लोड कर सकते हैं, या फिर जब उसकी जरूरत हो तब उसकी लोड कर सकते हैं। उसके लिए प्लेस होल्डर दिखा सकते हैं, एरर कोई आता है तो एरर दिखा सकते हैं, लोडिंग दिखा सकते हैं कि लोड हो रहा है। ये सारी चीज़ों को कैसे हम करेंगे सब कुछ हम अभी इस में देखते हैं। कुछ कस्टम हम भी देखेंगे, कस्टम व्यू कैसे बनाते हैं। चलिए इसके लिए मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पर मैं कंपोनेंट क्रिएट करता हूँ एक एनजी जनरेट कंपोनेंट, और कंपोनेंट करने में देता हूँ आइटम्स, और एक क्रिएट कर देता हूँ मैं एक और दूसरा, ये क्रिएट होने के बाद आइटम लिस्ट। अच्छा सा एग्जांपल करते हैं जिसमें कि बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको। वीडियो देखिए थोड़ा सा लंबा हो रहा है, लेकिन इसको अच्छे से स्टेप बाय स्टेप देखते हैं, इंप्लीमेंट करके सीखते हैं तो बहुत कुछ आपको नॉलेज मिलने वाला है इस वीडियो से, ठीक है। तो मैं क्या काम करता हूँ, जो आपका ये आइटम लिस्ट का कंपोनेंट है इसको मैं भी डिफॉल्ट लोड करता हूँ ऐप कंपोनेंट डॉट एच पर। इसको कॉपी करके यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझिए।
यहाँ पर मैं इसको कर दिया और जैसे कि पता है इसको लोड करने के लिए इसका जो नेम है इसको मैं इसे app component dot H T M L के टी एस फाइल पर जाकर इसके अंदर इंपोर्ट करना होगा। यहाँ पर इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। इसको हमने यहाँ पर इंपोर्ट कर लिया, सेव कर दिया, इसका काम खत्म। इसको भी बंद कर देते हैं। अब हमारा ये पेज जाकर लोड हो रहा होगा, देखेंगे तो आप यहाँ पर आइटम लिस्ट का पेज लोड हो रहा है। तो हम यहाँ पर कुछ काम करते हैं, यहाँ पर लिखते हैं आइटम लिस्ट के पेज पर यहाँ पर आते हैं और लिखते हैं एक एच टू डाल देते हैं और लिखते हैं हियर इज आइटम्स, ठीक है। देखिए यहाँ पर, और दूसरा चीज़ एक और जो हमारा कंपोनेंट हमने क्रिएट किया, यहाँ पर एक आइटम बना देते हैं एच टी एम एल पर और इसको हटाकर, ठीक है। और यहाँ पर हम एक आइटम के लिए एक हम एक डिव ले लेते हैं और डिव के अंदर एक आई एम जी ले लेते हैं और एस आर सी के अंदर मैं लिखता हूँ एसेट्स के अंदर एक हमने एक इमेज डाल रखा है angular डॉट जे पी जी, ठीक है। ये हमने सेव कर दिया और इसका विड्थ सेट करता हूँ, विड्थ नहीं तो पूरा पूरे पेज पर लोड हो जाएगा, थ्री हंड्रेड पी एक्स करता हूँ, सेव कर दिया, ठीक है। और यहाँ पर इसको बंद कर देता हूँ और आइटम लिस्ट के टी एस फाइल पर चलता हूँ, टी एस फाइल पर चलता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ, हम्म, एक बना लेता हूँ एरे आइटम्स, ठीक है। और एनी टाइप का एरे बना देता हूँ, एनी टाइप का array equal to new array और इसमें मैं टू आइटम डाल देता हूँ, पहले से दो आइटम लोड करता हूँ। देखिएगा बहुत ही कमाल का फीचर है ये, ठीक है। और इसको इसके एच टी एम एल पर लोड करता हूँ, ठीक है। एच टी एम एल पर लिखता हूँ मैं एक डिव और डिव में मैं डालता हूँ एट द रेट फॉर, इसके अंदर आइटम ऑफ आइटम्स जो हमने एरे बनाया है, फिर ट्रैक, ट्रैक आई कॉमा, फिर उसके बाद let I equal to index करता हूँ, डॉलर इंडेक्स, ठीक है। और यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं पहले इस डेटा को बाइंड करता हूँ, जो हमारा इसका कंपोनेंट है इसको लेकर आता हूँ, इसी कंपोनेंट को बार बार लोड करूँगा, आइटम वाले कंपोनेंट पर इसी पर बाइंड करूँगा मैं, ठीक है। यहाँ पर इसको लिखा मैंने, ठीक है, और इसको मैं क्लोज भी कर देता हूँ, ठीक है। या फिर आप ऐसे क्लोज ना करके इसको लिखिए और यहाँ पर आप डालिए आईडी, equal to I plus one. ठीक है, बहुत ही अच्छा सा एग्जांपल मैं आप लोग के सामने लेकर आया हूँ और यहाँ पर मैं एक बी आर टैग लगाता हूँ। ठीक है, पहले इतना पर देखिएगा अगर तो ब्राउजर पर हमारा दो आइटम लोड हो रहा होगा। चलते हैं एक ब्राउजर पर, तो इसका देखिए पहले ऐप आइटम का जो हमारा ये नेम है इसको कॉपी करके पहले हम कहाँ पर लोड कर रहे हैं, आइटम लिस्ट वाले पर, तो यहाँ पर इसके इंपोर्ट के अंदर डाल देंगे। ये सब स्टेप बाय स्टेप करिएगा तभी आप लोग को सब कुछ समझ में आएगा। अगर आप नहीं कर पाएंगे तो इस वीडियो को रोकिएगा, देखिएगा, उससे भी नहीं होगा तो कमेंट करिएगा, मैं आपको सोल्यूशन दूंगा। ठीक है, और ये हमारा काम हो गया, आइटम कंपोनेंट का कोई काम नहीं। अब यहाँ पर बंद किया मैंने, एक ब्राउजर पर चलता हूँ तो आप यहाँ पर देखेंगे कि दो दो इमेज का आइकन आ रहा है लेकिन लोड नहीं हो रहा। देखते हैं कुछ स्पेलिंग मिस्टेक होगा। यहाँ पर आते हैं और यहाँ पर एसेट्स का, ओह एसेट्स स्लैश होगा ना, एसेट्स के अंदर है। ठीक है, तो ब्राउजर आप चलेंगे, दो दो इमेज आपका यहाँ पर रिफ्रेश करेंगे तो लोड हो जाएगा। एक मिनट, अभी भी हमारा ये लोड नहीं हो रहा है, तो हमारा एसेट्स का कहाँ है, A double S E T S, A double S, ओह देख रहे हैं ना स्पेलिंग मिस्टेक है। ठीक है, एसेट्स। अब चलते हैं ब्राउजर पर, तो हमारा दो दो इमेज लोड हो गया। देखिए दो इमेज हमने, दो आइटम हमने लोड कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए कंसेप्ट, ठीक है, कंसेप्ट समझने के लिए अब मैं यहाँ पर लगाता हूँ, यहाँ पर डिफर। ठीक है, किस तरीके से ये दिखाएगा, यहाँ पर जैसे ही मैं लगाता हूँ at the rate D E F E R defer, ठीक है, और इसके अंदर मैं इसको डालता हूँ। इसको समझने के लिए देखिए किस तरीके से स्लोली लोड करेगा। देखिए ये बहुत लेजी लोडिंग वाला कंसेप्ट इसमें यूज होता है कि किस तरीके से हम जिस कंपोनेंट को लोड करना चाहेंगे वही लोड होगा, ऑन डिमांड लोड होगा, स्क्रोलिंग करेंगे तब नीचे से लोड होता चला जाएगा। मतलब कि एप्लीकेशन के परफॉर्मेंस को इन्हांस करने के लिए इसको लाया गया है। ठीक है, अब इसको जैसे ही आप ब्राउजर पर चलते हैं, देखिए रिफ्रेश करिएगा, देखिएगा, देखिए उसके बाद ये लोड हो रहा है। पहले या ये पहले देखिए जो स्टैटिक है वो लोड हो जाएगा, उसके बाद ये कंपोनेंट बाद में लोड होगा। इसको देखने के लिए अच्छे से ऐसे देखिए, यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है, राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट एलिमेंट करिए और नेटवर्क्स में चलिए। ठीक है, देखिए यहाँ पर इसको मैं स्लो थोड़ा सा करता हूँ, स्लो थ्री जी करता हूँ और देखिएगा, देखिए यहाँ पर पहले क्या होता है, यहाँ पर देखिए पहले ये दिख रहा है टेक्स्ट जो स्टैटिक है, इसके ऊपर देखिए अब कंपोनेंट लोड होना शुरू होगा। देखिए लोड हो रहा है, यहाँ बता रहा है, देखिए अब लोड हुआ। ठीक है, तो आपका ये जो पहले ये कंपोनेंट है लोड हो चुका है, जिस पर हमें दोनों इस दोनों मोड आइटम को लोड कर रहे हैं, बाद में लोड हो रहा है। ठीक है, तो मतलब कि अभी छोटे से चीज़ों में आपको दिखने, जब भी आपका ई कॉमर्स का एप्लीकेशन वगैरह बनाएंगे, जब प्रोडक्ट वगैरह लोड करते हैं तो वहाँ पर ये कंसेप्ट बहुत ही बेनिफिशियल होगा। डिफर ऐसे लगाएंगे तो इसको बाद में लोड करेगा, पहले आपका कंपोनेंट लोड करेगा और उसके बाद अभी मैं स्टेप बाय स्टेप दिखाता हूँ कि मैं चाहूँगा कि नहीं ऑन डिमांड लोड हो तभी लोड होगा, मैं चाहूँगा कि माउस का कर्सर ले जाऊँ तब लोड हो, सब कुछ मैं अभी कर करके आपको दिखाता हूँ। ठीक है, इसके बाद आप चाहते हैं कि जैसे प्लेस होल्डर दिखे, पहले प्लेस होल्डर बना सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप लोग देखते होंगे कि यूट्यूब पर जब हम ओपन करते हैं तो आपको दिखता होगा कि पहले ग्रे कलर का पहले दिखता है कि यहाँ यहाँ कुछ चीज़ें लोड होने वाला है, तब उसके बाद वहाँ पर डेटा लोड होता है। ठीक है, तो आप उस तरह का चीज़ें बना सकते हैं इसमें। देखिए बहुत ही कमाल का फीचर है ये। यहाँ पर जैसे ही मैं लगाता हूँ at the rate place holder, place holder, ठीक है, और इसके अंदर मैं एक डिव ले लेता हूँ, डिव, और यहाँ पर मैं एक क्लास बनाता हूँ बढ़िया सा। यहाँ पर एक, यहाँ पर मैं एक क्लास बना देता हूँ और क्लास का नाम मैं देता हूँ प्लेस होल्डर, ठीक है, और इसके अंदर मैं विड्थ डाल देता हूँ 300 px जितना इमेज है, थोड़ा सा डिजाइन कर दे रहा हूँ। हाइट डाल देता हूँ मैं 300 px और उसके बाद बैकग्राउंड कलर डालता हूँ ग्रे, ठीक है। उसके बाद मैं डाल देता हूँ पैडिंग 10 px, मार्जिन भी सेट करता हूँ, मार्जिन सेट करता हूँ 40 px, कुछ भी इस तरीके से आप सेट कर दीजिएगा। सेव किया मैंने और इसी प्लेस होल्डर को मैंने कॉपी करके यहाँ पर डाल देता हूँ, इसके अंदर क्लास करके, क्लास, ठीक है, और इसको डालता हूँ। सेव किया मैंने, ठीक है। अब उसके बाद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर चलता हूँ ब्राउजर पर। सेव किया मैंने, ब्राउजर पर चलिए। अब देखिए पहले प्लेस होल्डर आएगा, देखिए पहले प्लेस होल्डर आ रहा है, तब उसके बाद आपका डेटा लोड होगा। रिफ्रेश करिए, पहले प्लेस होल्डर दिखाएगा कि यहाँ पर कुछ चीज़ें लोड हो रही है। जैसे यूट्यूब पर आप लोग देखते होंगे कि पहले ग्रे कलर का कुछ चीज़ें आता है, उसके बाद आपका डेटा लोड होता है, उसके बाद आपका डेटा लोड होगा, तब यहाँ पर आपका डेटा लोड होता दिखेगा। ठीक है, आप यहाँ पर जैसे प्लेस होल्डर आता है वहाँ पर लोडिंग लिखा हुआ भी दिखा सकते हैं, चाहे प्रोग्रेस बार दिखा सकते हैं कि यहाँ पर कुछ चीज़ें लोड हो रहा है, राउंड राउंड दिखा सकते हैं। उस तरीके से करने के लिए आप यहाँ पर आप कर सकते हैं, आप लगाइए at the rate loading, loading लिखिए और यहाँ पर एक लिखिए डिव और यहाँ पर लिख दीजिए, यहाँ पर लोडिंग लिखिए और लोडिंग लिखने के बाद यहीं पर यही, यही वाला डिव डाल दीजिए, ठीक है, कॉपी करके यहाँ पर, और इसके अंदर लिख दीजिए लोडिंग, ठीक है। अब देखिए, अब यहाँ पर आप जैसे ही देखेंगे जाएंगे ब्राउजर पर, तो यहाँ पर इसको रिफ्रेश करिए। रिफ्रेश करते ही देखिएगा पहले यहाँ पर लोडिंग लिखा हुआ आएगा, ठीक है, देखिए लोडिंग लिखा हुआ आ रहा है और उसके बाद आपका डेटा दिखेगा। तीसरे का कंसेप्ट, आप लोडिंग की जगह पर आप कोई प्रोग्रेस बार दिखा सकते हैं। आप देखते हैं कि एरर आता है तो एरर के लिए भी कुछ मतलब कि रेड कलर या कुछ इसे दिखा सकते हैं, एरर भी लगा सकते हैं। यहाँ पर एक एरर का भी कंसेप्ट दिया गया है, यहाँ पर लिखिए एरर, ठीक है, और एरर के लिए आप यहाँ पर लगा दीजिए, इसी डिव को लीजिए, इसको मैंने कॉपी किया और यहाँ पर डालिए और यहाँ पर एरर लिख दीजिए, एरर, ठीक है, और यहाँ पर इसका क्लास चेंज कर दीजिए। यहाँ पर मैं इसी को कॉपी करके पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर लिखता हूँ एरर। सेव करिए और इस एरर को कॉपी करके यहाँ पर आइए और इस, इसके क्लास को चेंज कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर आते हैं, अभी कुछ एरर नहीं है तब कुछ नहीं, एरर वाला कंसेप्ट नहीं आ रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर एरर वाला दिखाने के लिए मैं थोड़ा सा यहाँ पर रेड करता हूँ, ग्रे के जगह पर रेड, ठीक है, सेव कर दीजिए। और यहाँ पर चलिए ब्राउजर पर, ठीक है, अभी कुछ भी नहीं दिख रहा है क्योंकि एरर है ही नहीं, ठीक है, लोडिंग दिखा रहा है और आपका डेटा लोड हो रहा है। अभी मैं दिखाऊंगा एरर के लिए, ठीक है, डेटा आपका लोड हो गया, अब यहाँ पर लोड हो रहा है, ठीक है। देखिए अब मैं यहाँ पर इसका कनेक्शन हटाऊंगा, ऑफलाइन जैसे ही करूंगा मैं, देखिएगा एरर आ जाएगा, देखिए एरर आ गया, ठीक है। तो एरर वाला आपका सीएसएस लोड होगा। इस तरह के कंसेप्ट आप इजीली इंप्लीमेंट कर सकते हैं किसमें, आप डिफरेंशियल व्यू में, Angular 17 के अंदर जो डिफरेंशियल व्यू आया हुआ है उसके अंदर आप इजीली यूज कर सकते हैं, ठीक है। अब और भी इसमें कुछ चीज़ें देखते हैं, जैसे कि मान लीजिए कि एक होता है व्यू पार्ट, ठीक है, व्यू पार्ट पर आप इसको दिखा सकते हैं। चलिए मैं ले, ले चलता हूँ कोड में, यहाँ पर इसको कॉपी करिए या फिर यहीं पर लिखिए डिफर के अंदर ऑन, यहाँ पर पहले मैं कुछ चीज़ें देखिए, यहाँ पर मैं इसको इंक्रीज करता हूँ, 100 करता हूँ, कुछ ज़्यादा डेटा बाइंड करता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ ऑन व्यू पोर्ट, ठीक है, व्यू पोर्ट कर देता हूँ, ठीक है। सेव करिए, व्यू पोर्ट लिखने के बाद सेव किया मैंने, और यहाँ पर आप चलिए ब्राउजर पर, ठीक है, और यहाँ पर इसको थ्री जी कर दीजिए, ठीक है, नहीं तो काम नहीं करेगा, ऑफलाइन हो गया था। अब देखिए यहाँ पर 100 डेटा लोड होंगे और स्क्रॉल के बाद बाकी डेटा लोड होगा। देखिए पहले दिखा रहा है कि लोडिंग और उसके बाद देखिए अब जैसे ही डेटा स्क्रॉल करिएगा डेटा नीचे से लोड होता चला जाएगा, ठीक है। तो ये होता है आपका ऑन, जितना पहले आपका व्यू पार्ट है, जितना व्यू पोर्ट है उतना ही डेटा लोड होगा, और स्क्रॉल करिएगा तो नीचे से डेटा लोड होता चला जाएगा, वो भी ऑन रन टाइम, ठीक है। आगे एक होता है कि माउस ओवर, मतलब जब मैं माउस ले जाऊं तो वो लोड हो, उसके लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पर यहाँ पर लिख दीजिए माउस ओवर, ठीक है ना, यहाँ पर लिखिए ओवर, ठीक है, सेव करिए और चलिए ब्राउजर पर, देखिए यहाँ पर चलते हैं ब्राउजर पर, पहले से लोड नहीं होगा। देखिए यहाँ पर आपका जैसे ही माउस ले जाऊंगा, देखिए माउस हमारा यहाँ पर है, जैसे ले जाऊंगा लोड हो जाएगा, देखिए लोडिंग हो गया, ये कंपोनेंट लोड हो जाएगा एक, ठीक है, एक लोड हो गया, ठीक है।
तो माउस ले जाने के बाद जैसे मैं इस पर ले जाऊंगा, देखिए जिस पर ले जा रहा हूँ इधर लोड नहीं हो रहा है, इस पर ले जाऊंगा तो लोड हो जाएगा, इस पर ले जाऊंगा तो लोड हो जाएगा। ये सब लोडेड नहीं है, मैं जिस पर ले जाऊंगा वही लोड होगा, जिस पर ले गया लोड हो गया, इधर लोड नहीं हो रहा है, ऊपर का भी एक दो लोड नहीं हुआ होगा। देखिए तो जिस पर ले जाऊंगा तब वो कंपोनेंट लोड होगा। ये होता है माउस ओवर। तो ये भी बहुत ही कमाल का फीचर है, ठीक है। अब मैं आप लोग को और भी चीज़ें दिखाता हूँ, ठीक है, कि ट्रिगर्स के बारे में। ये ट्रिगर ही होता है माउस ओवर, ठीक है। तो जैसे मैंने अभी बताया आप लोग को ट्रिगर्स के बारे में, जैसे कि व्यू पोर्ट दिखाया, माउस ओवर, एक कस्टम भी होता है, आप कस्टम भी बना सकते हैं। जैसे मैं चाहता हूं कि मैं जब क्लिक करूं तो वो लोड हो, तो ये भी आप कर सकते हैं। कैसे, इसी वीडियो में, वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। देखिए अब मैं यहाँ पर एक बटन ले लेता हूँ, यहाँ पर एक बटन ले लिया मैंने और लिखता हूँ शो आइटम्स, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिखता हूँ क्लिक, और यहाँ पर मैं लिखता हूँ एक बटन ले लेता हूँ, यहाँ पर एक वेरिएबल लेता हूँ शो आइटम्स, ठीक है, बुलियन टाइप का, इसमें डालता हूँ मैं फॉल्स, ठीक है, सेव। और यहाँ पर मैं यहाँ पर आता हूँ और यहाँ पर इस बटन पे मैं इसी को कॉपी करके और इस बटन पर इसमें इक्वल टू ट्रू डालता हूँ, ठीक है, सेव। अभी मैं फ़िलहाल दो डेटा बाइंड करता हूँ, इसमें टू कर देता हूँ, टू, सेव, और यहाँ पर आता हूँ, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर मैं लोड करूँगा अपने हिसाब से, मैं लिखूँगा वेन, ये सब ट्रिगर हैं, वेन, ठीक है, और इस आइटम को शो आइटम डाल दिया। शो आइटम जब ट्रू होगा तब ये लोड होगा। तो इस तरह के बहुत सारी चीज़ें जो क्रिएटिव चीज़ें हैं, मैं आगे आने वाले वीडियो में आप लोग को दिखाऊंगा। बहुत ही कमाल का सीरीज ये बनाने वाला हूँ। आप इस सीरीज को अच्छे से बुक मार्क करके रख लीजिए, मैं तो ये बोलूँगा प्लेलिस्ट में जाइए और उस प्लेलिस्ट, पूरे प्लेलिस्ट को बुक मार्क करके रखिए, ताकि जैसे ही कोई नया वीडियो डालूँ आपको उस प्लेलिस्ट में सारा वीडियो आपको दिखता रहे, ठीक है। आप आइए ब्राउजर पर देखिए, अब पहले से लोड नहीं होगा, देखिए पहले से लोड नहीं है, जब मैं इस पर क्लिक करूंगा तब लोड होगा, ऑन डिमांड तब लोड होना शुरू होगा, ठीक है। तो ये आप लेजी लोडिंग के तौर पर, ऑन डिमांड के तौर पर इस तरह की चीज़ें आप लोड कर सकते हैं। पहले से कंपोनेंट लोड ही नहीं होगा। देखिए यहाँ पर आप देखिएगा कुछ भी नहीं लोड हो रहा है, ठीक है। और जैसे ही शो आइटम पर क्लिक करूंगा तब ये लोड होना शुरू, देखिए लोडिंग होना शुरू हो गया, ठीक है। तो बहुत ही कमाल का फीचर है। इस तरह की चीज़ें मैं आने वाले वीडियो में एक एक करके बहुत स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा, पूरा का पूरा सीरीज नए सीरीज से मैं आप लोग को बना कर देने वाला हूँ। इसलिए इस प्लेलिस्ट को बुक मार्क करके रखिए और देखिए अच्छे से क्या क्या चीज़ें मैं डाल रहा हूँ, ठीक है। तो आई होप कि आप लोग को ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। Thanks for watching. इस वीडियो को लाइक करिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि चैनल को सब्सक्राइब आप करते हैं तो आपके पास नोटिफिकेशन आना शुरू हो जाता है और आप हमेशा अपडेटेड रहते हैं, क्योंकि नया वर्जन है। और आपको ये भी पता है कि हमारे चैनल पर सब कुछ अपडेटेड और इम्प्लीमेंटेड डेटा मिलता है, जो हम लोग इम्प्लीमेंट कर लेते हैं, आर एन डी कर चुके हो तो वही आप लोग को सिखाते हैं, जिससे आपको ये फ़ायदा होता है कि कॉर्पोरेट लेवल, लेवल का नॉलेज आपको मिलता है। और भी ज़्यादा डीपली पढ़ना है तो आप हमारा लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। विजिट करिए हमारे website W W W dot Sahosoft tech dot com और Mobile number पर कॉल करिए, इंक्वायरी करिए और अपना सीट फिक्स करिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।